हेलो दोस्तों, और कैसे हैं आप लोग। मैं आ गया हूं ComicSandy और आपके सामने एक नया सीरीज लेके। ये छोटा सा मिनी सीरीज है और इस स्टोरी का नाम है NUKE-CLEAR WAR. इसमें आप लोग देखेंगे सेबरटूथ, ओल्ड मैन लोगन और उसके साथ वॉरपॉथ, डोमिनो, इन सब लोगों को। तो जिन लोगों को इसके बारे में पता नहीं है, आप लोग थोड़ा सा गूगल कर लीजिए इस कैरेक्टर के बारे में अगर आप लोगों को पता नहीं है, और पसंद आए तो मैं इन कैरेक्टर्स के ओरिजिन स्टोरीज का भी वीडियो बनाऊंगा बाद में। लेकिन इस स्टोरी के मैं स्टोरी स्टार्ट करने से पहले मैं बता देता हूँ, ग्रेग पैक जो कि स्टोरी का Writer है, उसने बहुत ही अच्छी तरह ये स्टोरी लिखा है क्योंकि वो WEAPON X का रेगुलर Writer है। तो चलिए शुरू करते हैं WEAPON X. और WEAPON X में हम लोगों ने इस सीरीज से पहले जो हुआ है वो मैं थोड़ा सा पहले बता देता हूँ, क्योंकि एक कंपनी के लोग पूरा का पूरा म्यूटेंट्स को ख़त्म करने के लिए तुले हुए हैं। तो इसीलिए म्यूटेंट्स में अभी Sabretooth, Old Man Logan, Domino, Warpath, ये सब लोग मिलके उसी म्यूटेंट्स को बचाने की कोशिश में जुड़े हुए हैं। तो अभी वो लोग एक जगह पे आ गए हैं जहाँ पे उन लोगों के पास किसी भी फाइट करने के लिए अभी कोई ऑप्शन नहीं है। वो लोग कोई भी फाइट में नहीं जा सकते, अभी उन लोगों के हाथ में कोई फाइट नहीं है, ऐसा ही बोल सकते हो। तो इसीलिए डोमिनो और बाकी के लोग जैसे कि सेबरटूथ जो कि थोड़ा सा खूंखार है, वो सब लोग बोल रहे हैं क्यों ना चलो कुछ फाइट के साथ मिलजुल जाए, जैसे कि हम कुछ बैंक लूट सकते हैं। लेकिन ओल्ड मैन लोगन बताता है कि हम लोग खराब काम नहीं करते। तब डोमिनो बताती है क्योंकि चूंकि हम लोग कुछ खराब काम नहीं करेंगे तो क्यों ना हम लोग एक ऐसा बैंक लूटे जहाँ पे जैसे मनी लॉन्ड्रर्स या फिर डॉन गुंडे सब लोग ऐसा पैसा रखते हैं, तो इसके साथ साथ हम लोग बैंक भी लूट पाएंगे और उसके लिए ये अच्छा काम भी हो जाएगा क्योंकि ये चोरों का पैसा है और वो चोरों का पैसा हम लोगों के पास आ जाएगा। और ये सब बात करते करते ही अचानक से कॉल आ जाता है वॉरपॉथ के फ़ोन पे। और वॉरपॉथ के फ़ोन पे जब कॉल आता है तब वो बोलता है ये कॉल है जोर्गेस के भाई के पास से ये कॉल आया है जो सैंटो मार्को में रहता है। और तब सेबरटूथ उससे पूछता है तुम जोर्गेस के भाई को अपना फ़ोन नंबर दिया था? तो वॉरपथ बताता है कि हाँ, उसने उसका फ़ोन नंबर दिया था क्योंकि जोर्गेस ने इन सब लोगों को बचाने के पीछे एक बहुत ही बड़ा हाथ है जोर्गेस का। तो इसीलिए सैंटो मार्को में तभी उसका भाई बताता है कि पूरा का पूरा गांव उन लोगों का जला दिया गया है और उधर कुछ आर्मी के लोग आके सब लोगों को मारने की कोशिश कर रहे हैं, स्पेशली म्यूटेंट्स को और म्यूटेंट के फैमिली को। तो इसीलिए जोर्गे का भाई सारे म्यूटेंट्स बच्चे और बूढ़े को लेके भाग रहे हैं उत्तर की तरफ उस गाँव के, और वो रिक्वेस्ट कर रहा है वॉरपॉथ को कि वो अपना टीम लेके उधर जल्दी से जल्द आ जाए, उन लोगों के हेल्प चाहिए क्योंकि उन लोगों के ऊपर जो आर्मी के लोग हमला कर रहे हैं वो लोग कुछ अजीब ही दिखने में है। उन लोगों के फेस में यूएस का फ्लैग अका हुआ है, जैसे उन लोगों के फेस में यूएस का फ्लैग पेंटेड है। तो हम लोगों को इससे पता चल जाता है ये एक्चुअली जो एक न्यूक का फेस है, मतलब न्यूक नाम के एक स्पेशल म्यूटेंट था जिनको वो लोग WEAPON 7 बोलते हैं। उसी NUKE- म्यूटेंट के फेस पे ये पूरा फ्लैग का पेंटिंग था और जब ये आर्मी के फेस में भी इसी फ्लैग का पेंटिंग दिखता है तो उसके साथ ही हम लोगों को पता चल जाता है कि इस स्टोरी का नाम क्यों है NUKE-CLEAR WAR. तो एनीवे, जब एसेरो मतलब जोर्गेस का भाई का कॉल डिस्कनेक्ट हो जाता है उसके बाद ही सब लोग डिसाइड कर लेते हैं उन लोगों को अभी मार्को सेंटर में जाना चाहिए और उधर जाके जोर्गेस के भाई को बचाना चाहिए और उसके भाई के साथ ही जो जो म्यूटेंट्स उधर फंसे हुए हैं उन लोगों को बचाना चाहिए। उधर हम लोग देखते हैं सैंटो मार्को में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रहा है जहां पे उन लोगों का प्रेसिडेंट एमिलियो दुआर्ते एक भाषण दे रहा है और उसी भाषण में उन लोगों का प्रेसिडेंट यही बताता है कि वो लोग कोई भी म्यूटेंट्स को सपोर्ट नहीं करता और यूएस मतलब अमेरिकन्स उसके ऊपर जानलेवा हमला कई दिनों से करने की कोशिश कर रहे हैं और इसी प्रेसिडेंट को मारने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन फिर भी वो सब कुछ सहन कर रहा है। लेकिन अब वो सहन नहीं करेगा क्योंकि उन लोगों के पास से जो भी म्यूटेंट्स आए हैं सब लोगों को ख़त्म कर दिया जाएगा। उधर हम लोग देखते हैं म्यूटेंट ख़त्म करने के कैंप में हम लोगों को दिखता है कि उसी कैंप में सारे सोल्जर्स अभी बैठे अपना टाइम पास कर रहे हैं। इवनिंग हो चुका है, शाम हो चुका है और हम लोग देखते हैं जोर्गेस के भाई मतलब एसेरो और उसके दोस्तों को इसी सोल्जर्स ने अभी बंदी बना लिया है और उसी सोल्जर्स तब सब लोग सोच रहे थे कि इन लोगों को क्या मार दिया जाए, तो तभी उन लोगों के कमांडर ने उसी NUKE- सोल्जर्स को कमांड दिया कि सब लोग इन लोगों को मार दो। उधर हम लोग देखते हैं एसेरो सब लोगों को म्यूटेंट्स जो कि जेल में बंदी है वो सब लोगों को बताता है चलो हम भी ऐसे ही नहीं मरेंगे, हम लोग भी फाइट करेंगे, रेडी हो जाओ। ऐसा बोलते ही वो लोग चौंक जाते हैं क्योंकि उसी सोल्जर्स के ऊपर अभी हमला मोड़ दिया है Warpath, Old Man Logan, Sabretooth, Domino उन लोगों के स्क्वाड ने, और वो लोग एक के बाद एक लोगों को खात्मा करता जाता है। तभी ओल्ड मैन लोगन बताता है कि ये सारे ऑफिसर्स को मारते रहो और उधर से सारे म्यूटेंट्स को निकालो, उन लोगों की बंदी अवस्था से उन लोगों को निकाल के बचाओ। और तभी वॉरपॉथ जब गोलियों की बौछार चल रहा था म्यूटेंट्स के ऊपर भी, तभी वॉरपॉथ उन लोगों के सामने आ जाता है, सारे गोलियों से म्यूटेंट्स को बचा लेता है और म्यूटेंट्स के केज जो था उधर से सब लोगों को निकालने के बाद उन लोगों को एक ट्रक में चढ़ा देता है और उधर से वो ट्रक चला देता है जो कि उन लोगों को लेके भाग जाएगा। फिर वॉरपॉथ बताता है सेबरटूथ को कि तुम कवर करो उसी ट्रक के बारे में, लेकिन सेबरटूथ इससे राज़ी नहीं होता। वो बोलता है वो यहाँ आया है मारपीट करने के लिए और लोगों को मारने के लिए, इसीलिए जब बाकी के बाकी म्यूटेंट्स उस ट्रक में चढ़ के भाग जाते हैं उधर से, उन लोगों को बचा के लेकर वॉरपथ ओल्ड मैन लोगन उधर से जा रहा होता है। तब सेबरटूथ बोलता है वो इधर ही रुकेगा और सारे गुंडे को मार गिराएगा, सारे सोल्जर्स को मार गिराएगा। तब ओल्ड मैन लोगन को डोमिनो बताती है कि हम लोग को अभी क्या करना चाहिए। तब ओल्ड मैन लोगन बताता है कि सेबरटूथ एक ग्रोन अप इंसान है, वो अपना ख्याल खुद रख सकेगा। तो सेबरटूथ उसके बाद आर्मी कैंप में घुस जाता है और तभी उसके ऊपर गोलियों की बौछार कर देता है उसी न्यूक सोल्जर्स। और उसके बाद वो उन लोगों से बचते हुए एक साइंस लैब में आ घुसता है, जहाँ पे आके देखता है वो सारे के सारे साइंटिस्ट उधर काम कर रहे हैं। तब वो थोड़ा गुस्सा हो जाता है और सारे साइंटिस्ट को एकदम दबोच के बोलता है कि न्यूक पिल्स चाहिए, जिससे सेबरटूथ के अंदर और भी शक्तियाँ आ सकती है। लेकिन वो साइंटिस्ट उससे न्यूक पिल देने से मतलब राज़ी नहीं होता है और सेबरटूथ उन लोगों के ऊपर हमला करने से पहले ही सेबरटूथ के ऊपर गोलियों की बौछार शुरू हो जाता है। न्यूक सोल्जर्स उसके पास आके गोलियों की बौछार शुरू कर देते हैं। फिर वो एक केबिन में घुस जाता है और केबिन में घुसने के बाद वो उसका दरवाज़ा बंद कर देता है। लेकिन उसके बाजू वाले केबिन से कोई तो बताता है कि तुम्हें वो रेड पिल्स चाहिए है ना, लेकिन तुम ये रेड पिल्स को लेके क्या करोगे। फिर वो बताता है कि ये सब लोग मेरे से ही म्यूटेंट पावर्स लेके इसी रेड पिल्स को बनाया है और मैं ही हूँ एक्चुअल में WEAPON 7 NUKE. तो हम लोगों को पता चल जाता है बाजू वाले केबिन में ही न्यूक, जो कि एक्चुअल WEAPON 7 है और वही है न्यूक। तो उसी को बंदी बना के उसी से पावर लेके ये सारे सोल्जर्स न्यूक सोल्जर्स बनाया गया है। तो इसी के साथ ख़त्म हो जाता है एपिसोड 1। हम लोग को वेट करना पड़ेगा कि नेक्स्ट एपिसोड में क्या होता है, वॉरपथ और ओल्ड मैन लोगन सारे म्यूटेंट्स को लेके कहाँ भाग जाते हैं और सेबरटूथ अब इस कैंप से कैसे निकलेगा बच के। उसी के लिए आप लोगों को लाइक करना पड़ेगा, इस वीडियो को SHARE करना पड़ेगा और SUBSCRIBE करना पड़ेगा ComicSandy चैनल के लिए। और आप लोगों को वेट करना पड़ेगा एपिसोड 2 के लिए। तो अभी के लिए गुड बाय दोस्तों एंड गुड नाइट।